आप सभी का आपके अपने परिवार एक्जामबूर परिवार में मैं आभी आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूँ Welcome to all of you उमेद करते हैं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे और स्वास्त होंगे एक बार तेजी के साथ जुड़ जाएए फिर हम लोग आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं उमेद करते हैं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे और स्वास्त होंगे तेजी के साथ आप जितने भी बच्चे हैं एक बार तेजी से जुड़ जाएए फिर हम लोग आज की क्लास को स्टार्ट करेंगे Welcome to all of you सभी का स्वागत है सभी को नमश्कार रादे रादे रावरा Very very good evening to all of you जैसे कि आप बच्चों को पता है आज हम लोग जादा से जादा प्रशनों को करने का प्रयास करेंगे कोसिस करेंगे कि most of the question हम लोग आपके सामने कर सकें आप सभी बच्चे एक बार पहले session को तेरी के साथ share कर दीजे जितने मी बच्चे हैं सभी बच्चे एक बार session को share कर देंगे देखो सवाल यहां पर यह आता है कि question कैसे होने वाले हैं आज उसके बारे में discuss करेंगे देखे एकदम बढ़िया भया एकदम शांदार प्रश्न करेंगे आपको और मज़ा बहुत आएगा कोसिस करिए question करने की यह वा कोसिस करिए question करने की tension छोड़िये गलत होगा की सही क्या क्या बात बड़े mood में लग रहे हैं आप इससर हुँ अपने बच्चे को पता नहीं क्या दिला रहे है वो गंटे वर से दिला भी नहीं पा रहे है चलिए देखे यहाँ पर लिखता है रल thambaur रल thambaur क्या है बागों के लिए प्रशिद्ध अभ्यारन है तो काजी रंगा किसके लिए है काजी रंगा एक सींग वाला गेंडा बहुत बढ़ी असाबास काजी रंगा क्या है एक सींग वाले गेंडे के लिए है और जो गेंडे का सींग होता है जो गेंडे का सींग होता है न इसका बहुत ज़्यादा हुआ होती है यह मेरा गेंडा है खतरनाग टाइब का गेंडा है इसकी यह सींग बहुत ज़्यादा स्मगल की जाती है जिसके चक्कर में इस गेंडे को बैचारे को निफ्टादेते हैं कुछ पापी निर्मोही अपनी जरूरतों के चक्कर में का करते हैं बैचारा गेंडा मार देते हैं खड़ा गेंडा मार देते हैं भाईया एक बार आप सभी बच्चे जितने हैं सभी लोग एक बार सेशन को तेरी के साथ शेयर कर देंगे जल्दी से पहले एक बार आप सभी बच्चे सेशन को फटा-फट शेयर कर जितने हैं, देखे, कुशन नमबर दो की बात करते हैं, यहां बहुता है कलाकार, खिलारी और डॉक्टर, यह क्या रिप्रेजेंट करता है, यह किसको लगाता है, भईया, यह कलाकार को रिप्रेजेंट करता है, यह कलाकार को रिप्रेजेंट करता है, और बच्चों यह किसक ये खिलाडी को रिपर्जेंट करता है और ये किसको डिखाता है ये आपके डॉक्टर को दरसाता है अब सवाल ये है कि क्या उत्तर हो जाएगा बताएगे सत्रा कितने डॉक्टर ना तो कलाकार है और ना ही खिलारी है कितने डॉक्टर ना तो कलाकार है ना ही खिलारी है तो केवल ऐसे सत्रा डॉक्टर है कितने डॉक्टर है मार्केट पे केवल सत्रा डॉक्टर है केवल 17 डौक्टर हैं, ना तो कलाकार हैं, और ना ही खिलाडी है, केवल 17 डौक्टर हैं, कितने डौक्टर भाईया, 17 डौक्टर, एक बार तेरी से बताइएगा क्या हो जाएगा करेक्ट अंसर, क्लियर बच्चों, चले अगला प्रेस्ट देखे क्या बोलता है कहता है क्या निरक्षरों को ओट डालने से वंचित किया जाना चाहिए क्या निरक्षर, निरक्षर मतलब क्या है जो पढ़े लिखे नहीं, आज कहा है बच्चे, हाँ ए भाईया, कहां गया सब जने, है तनिक एक बार शेयर करके आईए कहां रह गये हो सभी लोग भाईया बताईए, एक बार आप सभी लोग सेशन को पहले शेयर करें, तो बड़ा गंदा चल लाए क्लास, ठका देता है एक बार चल्दी से आप सभी लोग session को पहले share करिये भाई, पड़ा फट, यतने बच्चें एक बार session को पहले share करें, only two, क्या देखिए, हाँ, उन्हें आसानी से गुम्रा किया जा सकता है, दूसरा नहीं, या उनके संबैधानी का धिकार है, या उनका संबैधानी का धिकार है, सवाल ये तर्क बिल्कुल गलत है, आप कहते हैं कि नहीं उनको आसानी से गुम्रा किया जा सकता है, ये चाचा, ये चाचा कहें उटवा दिये जाता है, अरे वह जीता था है, जूटे आपनोट खराब करें, आदमी कहेगा इसा है, जादा हमका न सिखावा किनारे बैठो, बहुत काबिल न बनो, उनको पता है तुमको कितना आता है, तो ऐसे पढ़े लिखे अनपढ़ लोग तो इस समय इसे सिखाते हैं, कि हमका पता है कितना आवा, जादा अंग्रेजी न बतावा, सामने वाला क्या बोलेगा, जादा अंग्रेजी न बतावा, हमका बहुत पता है, चलिए, दी गई स्रेणी में, ऐसे कितने साथ है, जिसके ठीक पहले तीन आता है, ऐसे कितने साथ है, जिनके ठीक बाद तीन नहीं आता है ठीक बाद तीन नहीं आता है लेकिन ठीक पहले आठ आता है मतलब आपको 87 चाहिए लेकिन 873 नहीं चाहिए मतलब आपको 87 चाहिए इस बात को याद रखिएगा आपको कितना चाहिए 87 चाहिए कितना चाहिए, 87 चाहिए तो केवल ये आपको कितनी बार मिलेगा, तीन बार मिलेगा केवल बच्चों आपको कितनी बार मिलेगा, तीन बार ये साथ बता रहे हैं साथ पता नहीं क्या बता रहे हैं यहाँ पर अगला प्रश्चन देखिएगा बच्चों मैंने आपसे पहले ही बताया था कि पेपर का आज पैटर्न को चेंज होगा लेगिन बच्ची उतने ही खामोस और बेजुबा टाइप के आज दिखने है माहौल यह लगता है ना कि कुछ दिन थोड़ा रिलैक्स आपको कराना पड़ यहां पर कहता है बैग यहां पर देखें यहां पर क्या लिखता है बच्चो बैग और चमड़ा बैग और चमड़ा दोर से देखें बैग और चमड़े की बात होती है अब ही देखें यहां पर क्या लिखा है बैग बैग और चमड़ा और अब यहां पर क्या दिखता है प्लास्टिक किसका बना होगा बच्चो पॉलिमर का प्लास्टिक आपका बना होगा, अगला देखेगा, इस कुश्चन को देखे, यहाँ बर आपके सामने है, 30 सेकेंड का समय, बताइए, तवाल कहता है मैरी आयूशी से लंबी है, गुंजन आयूशी से लंबी है, किंतु सा वालिनी से छोटी है, जो मैरी से लंबी है, बढ़िया सा एक छोटा सा अरेंजमेंट का सवाल है, गौर्स देखियो और बताई, ऐसे करते हैं, देखिये, मैरी जो है, वो आयूशी से लंबी है, ये अपनी कौन हो गई भाईया, ये मैरी हो गई, ये लंबी है, किस से लंबी ह आयूशी से यहाँ अब लिखता है गुंजन आयूशी से लंबी है गुंजन जो है वो आयूशी से लंबी है कौन भाईया गुंजन आगे चलते हैं किंतु सालिनी से छोटी है किंतु किस से छोटी है सालिनी से छोटी है किंतु सालिनी से छोटी है जो मेरी से लंबी है जो मेरी सालनी जो है exactly जो मेरी से लंबी है देखेगा किन्तु सालनी से छोटी है जो मेरी से लंबी है ये मेरी से लंबी है ठीक है इसमें कौन सबसे लंबी है तो सालनी आपकी सबसे लंबी हो जाएगी कौन सबसे लंबी हो जाएगी बच्चों, सालनी आपकी सबसे लंबी हो जाएगी, चले, अगला कुशन मताईए मेरे बच्चों क्या हो जाएगा, कुशन देखिए, क्या कहता है, लिखता है, संगीत मानसिक सांती के लिए बहुत अच्छा है, संगीत क्या है, आपके mental stress को करता है, कि खुसरो बाजी प्रेम की, जो खेली मैं पी के संग, खुसरो बाजी प्रेम की, जो मैं खेली पी के संग, जीत गई तो पी मेरे, और हार गई तो पी के संग, ठीक है, यहाँ पर कहता है, संगीत मानसिक सांती के लिए बहुत अच्छा है, निसकर्स कहता है, परजित सिंख्या गाना गाता है आतमें रोने लगता है भाई साब ये गाना गाता है न ता आतमें रोने लगता है रोने लगता है रोता है आतमें ये रोता है कि वो किसी और किसी और से मिलके आ रहे हैं पिशोर कुमार एक परशिद गायक थे अब आप ये बताइए सवाल य कोई निसकर्स फालो करेगा, नहीं फालो करेगा सर, हमें यहां पर संगीत की सांती की बात कर रहा है, किसी व्यक्ती विसेश की बात नहीं कर रहा है, हम व्यक्ती की बात नहीं कर रहा है, हम संगीत की बात कर रहा है, यहां पर कहता है घड़ी, घड़ी क्या बताती है, समय बत तो थर्मा मीटर क्या बताएगा थर्मा मीटर आपका तापमान बताएगा टमप्रेचर बताएगा बुखार बताएगा बताएगा घरी जिस तरीके से समय बताती है थर्मा मीटर क्या करता है तापमान बताता है समय के अनुसार आप दिन और रात आइडेंटिफाई करते हो उ अगले प्रशन की बात करते हैं, एक बार तेजी से सभी बच्चे जितने हैं मेरे साथ में, सभी बच्चे एक बार तेजी से से सेशन को जरूर शेयर कर देंगे, बताईए, कुशन नमबर 9 की बात करते हैं, देखिए और बताने का प्रयास करिए, लिखता है, यदि एक में वाईं और से 11 अस्थान पे अब आप बताएं कैसे पता चलेगा कैसे पता चलेगा कौन बताएगा हम बताएंगे और कौन बताएगा हम बताएंगे और कौन बताएगा ये क्या हो रहा है भाई आज का क्या सीन है बच्चों कहा है क्या सीन चल रहा है हैं ये क्या चला आज बच्चे क्यों कम है ऐसा क्या है आज की बच्चे ही नहीं है कलस्वा में कहा सब चले गए यदि एक लड़के को पता चला कि वा लड़कों की एक पंग्ती में 22 से 11 अस्थान पर है और यहां पर देख bıH और 22 से किस नमर पर है बाई और से किस नमबर पे है पाँचुए अस्थान पे ये आपको पता चलता है तो पंक्ती में कितने लड़के और शामिल किये जाने चाहिए तक कि पंक्ती में लड़कों किस थांग क्या वंतिस हो जाए पहले तो आप ये करिए टी बराबर एल प्लस आर माइनस वन करिए तो ये ग्यारा प्लस पांच माइनस एक कर देंगे सोला माइनस एक बराबर कितना हो जाएगा पंदरा कहिए और पंदरा में कितना जोड़ दे तो उनतिस हो जाएगा चाओदा 15 में कितना आप जोड़ दे तो 29 सो जाएगा बच्छो 14 आप जोड़ दीजिए 30 सो जाएगा अगले सवाल का उत्तर बताईए तेजी के साथ बताओ बताओ भया क्या हो जाएगा correct answer जिन्दा बाद भाई जिन्दा बाद थोड़ा ध्यान से देखिए और बताने का प्रयास करिए सभी बोड काले हैं जितने बोड हैं देखो बच्छो जितने बोड हैं सभी के सभी बोड क्या हैं आपके काले हैं तो हमने सभी बोड को काला कर दिया और सभी काले जितने काले हैं सब के सब सफेद है अब आप all का concept देखे सभी board जितने board हैं ये board हो गए सभी के सभी board क्या है काले है यहाँ बर क्या है काले है बाले नहीं है काले है और सभी काले क्या है आपके सफेद है उतर आया answer आया की नहीं only four oh my god चौथा देखे concept ये कहता है कि जो भी अंदर से है अंदर से बाहर निकलेगा तो ये सभी के sense में निकलेगा बाच्चु और बाहर से अंदर बच्चु जाएगा तो कुछ के sense में जाएगा निस्कर्ज की बात करते है कोई भी सफेद काला नहीं है सभी काले बोड हैं क्या सभी काला आपको बोड दिखता है नहीं दिखता है यहाँ पर कहता है सफी सफेद जितने सफेद हैं सभी सफेद काले हैं गलत सभी बोड सफेद हैं अरे भाईया अंदर से जब बाहर निकलोगे अंदर से जब बाहर निकलोगे तो all के ही sense में तो निकलोगे न, all के ही तो sense में निकलोगे, तो ये correct हो जाएगा, दूसरा, अब ही देखो, उत्तर बताओ, इस question का उत्तर बताओ भाईया, क्या हो जाए, देखो और बताने का प्रयास करो मेरे दो बच्चों, बताइए, एक महिला की ओर, इंगित करते हुए जैंत कहता है, एक महिला की ओर, इंगित करते हुए जैंत कहता है, क्या कह रहे हैं जैंत, गौर से सुनिये, वह परतिक्षा की बहन है, जो दुश्यंत और आभा के भाई है, आभा जैंत की साली है, और उसकी केवल एक ही बहन है, तो जैंत, जैंत का उस महिला से क्या रिस्ता है, एकदम बहुत प्यारा ब्लड रिलेशन का सवाल है, बहुत जवर्जस्त ब्लड रिलेशन का सवाल है, आप ध्यान से देखिए और बताने का परियास करिए कोशिस करिए कि आपका उत्तर बन जाए कौपी में बनाना तो पड़ेगा बाबू लिखता है एक महिला की और इंगित करते हुए जैंत कहता है वह परतिक्षा की बहन है ये अपनी परतिक्षा हो गए देखिए कैसे बनाते हैं गौर से समझेगा ये परतिक्षित परतिक्षित की बहन हो गई वो परतिक्षित की बहन है किसकी बहन है परतिक्षित की बहन है इसकी सिष्टर कौन हो गई वो महिला हो गई वो परतिक्षित की बहन है वो महिला जो दुश्यन्त और आभा का भाई है जो दुश्यन्त और आभा का किसका भाई है ये भाई है पहला दुश्यन्त का और दूसरा किसका आभा का ये दुश्यन्त और आभा का क्या है भाई है ठीक है नाम से ये महिला ये पुरुस लग रहे है नाम से ये पुरुस ये महिला लग रहे हैं कोई बात आभा जैन्त की साली है आभा किसकी साली है आभा जैन्त की साली है आभा जो है ये ये परिटिकुलर महिला कौन है ये साली है किसकी साली है जैन्त की ठीक कोई बात और उसकी केवल एक ही बहन है मतलब आभा की केवल एक ही बेहन ये महिला हो गए आभा की केवल एक ही बेहन ये महिला हो गए और इस महिला के पती कौन है जैन्त इस महिला के पती हो गए और ये महिला इनकी ये आभा इसकी क्या हो जाएगी आभा इनकी क्या हो जाएगी भाया साली हो जाएगी साली यहांबर क्या हो जाएगा सिष्टर इल्ला हो जाएगा तो जैंद का उस महिला से क्या सम्मन्द है जैंद उस महिला के क्या है पती देवता है क्या है हस्बेंड है हैंड है यहांबर क्या हो जाएगा पती देव है आच्छा बहुत बढ़िया, बहुत पती देव करें बिटा, जब बिया होगा ना, तब तुमका समझ में आएगा कि तुमाँ पती देव क्या निकल गया, चिरचरवा बच जाएगा पती देव, तब पतिनी देवी के आगे, इसे हाथ नमन नत मस्तक करके, इसे हाथ जोड़क भाई यह थोड़का बताओ तो आप कहेंगे इसा है जीवन में कुछ भी करना लेकिन साधी मत करना देखिया अभी तो विवावाला अनभाव हमको तो नहीं है यह हमको नहीं है लेकिन हमने लोगों के मुझे इतना सुन रखा है इतना सुन रखा है कि भाईया साधी ना करना यह लिए हमों बता रहे हैं करने की चाहत तो हमारी भी है भाई करेंगे तो हम भी वही है न साधी का लड़ू जो खाए उपस्ता है जो ना खाए उपस्ता है तो भाई ट्राई तो एक बार अद्मी करेगा ही 12, 15, 18, 21, 12 प्लस 3, 15 और 15 प्लस 3, 18, 18 प पंडाल अंडाल बनवाएं बताइए आगे 34, 46, 58, 70 यहां पर कितने का अंतर दिख रहा है यहां पर आपको 12 का अंतर दिख रहा है यहां पर आपको कितने का अंतर दिख रहा है 12 का यहां भी आपको 12 का अंतर दिख रहा है और आगे भी 12 का अंतर होगा तो यहां पर कितना ह जाएगा एक्स बयासी पांग तीन आठ आठ तीन ज्यारा ज्यारा तीन 14 14 3 17 तो ये आपका करेक्ट एंसर हो जाएगा दिस विल वी दा करेक्ट एंसर साबास भहिया साबास बताईए अगले सवाल की बात कर रहे हैं हाँ तो भहिया बताईए हम नहीं करेंगे साधी बिलकुल ना करना एक बाद डाक्टर को जरूर्ट एक बाद अपने घर वाले मम्मी मम्मी पापा जरूर बता देना कि हम साधी नहीं करेंगे अरे जब साधी नहीं करोगे तो कौनों जिम्मेदारी ही नहीं है तुम पर तुम का पढ़ले लिखने का जरूरत है चालिस साल की उमर जब भीत जाएगी न तब तुमका समझ में आएगा कि अरे अब का करें अब तो सब खतम हो गया अब तो कोई साधी भी नहीं करेगा कोई देखने वाला भी नहीं रहेगा ऐसे घर वाले समझाते हैं हम नहीं कह रहे हैं, हम तो कह रहे हैं, जो मर जी हूँ करो, यह तो घर वाले इसे हमको भी समझाते हैं, हम भी तुम्हाएं तरह बोलते हैं, बताइए इस कुशन का क्या उत्तर हो जाएगा, तेजी के साथ बताइए, ध्यान से देखियो और बताने का परियास करिए, कह रहे हैं कुछ ना समझ मैत numbering करो यहाँ पर 13 12 है और यह 15 13 है यह 2 है यह 25 है और यह 9 है और यह 5 है मतलब minus 6 यह 12 है यह 7 है minus 5 यहाँ पर देखिए 5 है और यह 25 है minus 6 मतलब minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 7 में से 4 गया कितना हो जगा 3? 3 का मतलब C और 1 के option में C है वो आपका correct answer हो जाएगी यही होता है तरीका कुष्ण को करने का बाकी बहुत है हम आएंगे आप लोग को भी बुलाएंगे सबहे लोग को बुलाएंगे साधी में अगला सवाल देखिए उत्तर की बात करते हैं काउन रो रहा है देखा राकी अब यह रो रहा है कि हमको बिदाई अर्य तुम्हारी बिदा नहीं होगे हमारे भारतिये समाज में लड़के बिदा नहीं होते है लड़किया बिदा होती है वो काम लड़कियों का है पागल चलिए तुम रो रहे हो जुके इसने यह तुमको है कुछ बैग किताबे हैं Some Bags are Book और सभी कलम किताबे हैं जितने कलम हैं सभी के सभी किताबे हैं यहाँ पर क्या कहता है Some Bags are Book गौर से देखेगा And All Pants are Book अब इस बात को ऐसे समझेगा जितने बैग है कुछ बैग Some Bags are क्या है आपकी Books है किताबे हैं और कहता है सभी कलम जितने कलम है सभी कलम क्या है किताबे है निसकर्स की बात देखे उत्तर देखे और देखे यहाँ पर चार कंक्लूजन है Only one आपको करेक्ट करना है लिखता है सभी बैग कलम है जितने बैग है सभी कलम है गलत, सभी किताबे सभी बैग किताबे हैं जितने बैग हैं सब किताबे हैं गलत, कोई भी कलम किताब नहीं है, गलत, कुछ किताब कलम है, कुछ किताब कलम है, ये आपका चौथा बिल्कुल correct answer हो जाएगा, fourth will be the right answer, चलिए, बताइए और मेरे दोस्तों एक बार इस session को अगर share आप कर देंगे, तो सच में बता रहे हैं, मुझे बड़ी दिली खुसी होगी, बड़ा अच्छा लगेगा अभी थोड़ा सा, अच्छा तो ऐसे भी लग रहा है बस एक थोड़ा सा वो हो जाएगा कि हाँ सभी बच्ची आ गए है पता नहीं आज क्यों बच्ची नहीं है मैं खुदी बड़ा असमंजस की स्थिती में हूँ इस शीच को लेकर देंगे चलिए कोई बात नहीं, जो मिल गया वो अच्छा है, जो नहीं मिला वो और अच्छा है उत्तर बताएए बच्चो इस कुश्चन का उत्तर बताएए थोड़ा जोस और उत्सा के साथ मेरे दोस्तों बहुत शांदार, देखे बहुत ही आला, बहुत ही शांदार बताएए एम, देखेए मेरे दोस्तों ये कितना है ये एक है ये तीन है ये पाँच है ये साथ है ये नो है और ये ग्यारा है यहां से यहां तक कितना है दो है यहां से यहां तक कितना है दो है यहां से यहां तक भी दो है यहां से यहां तक भी दो है यहां से यहां तक भी दो है और आगे भी 2 हो जाएगा, 11, 12, 13, 13 का मतलब कितना हो जाएगा, M हो जाएगा, अगला सवाल बताएगे, अगला कोशन देखिए मेरे बच्चों, इस कोशन को देखिए, लिखता है पाच सदस्यों की एक टीम, कितने सदस्यों की एक टीम, पाच सदस्यों की एक टीम, उत्तर क उत्तर की और मुकर के एक पंक्ती में बैठे हैं, का मतलब ये होता है, उत्तर की और मुकर के एक पंक्ती में बैठे हैं, कितने सदसे हैं, पात सदसे, उत्तर की और मुकर के पंक्ती में बैठे हैं, आगे कहता, ए जो है, वो सी के बाई और है, ए जो है, ये देखिए, ए, ये hand इधर, left hand इधर, A जो है, वो C के बाई ओर है, और E के दाई ओर है, और E के, मतलब और E के दाई ओर है, right side of E, और E के, यहाँ पर देखिए इसका right hand इधर, यहाँ पर कहता है, B जो है, वो D के बाई ओर है, और A के दाई ओर है, शब्द देखिएगा B जो है वो D के बाई और है B जो है वो D के बाई और है B जो है वो D के बाई और है और A के दाई और है और A के आपके किस साइड में है राइट हैंड पर अब सवाल ही आता है इन में से कौन मद्द में है देखे, मेरे जो मैंने बनाया है, उसके according to C आता है, मैंने जो बनाया है, उसके according to C आता है, लेकिन हो सकता है मेरा गलत भी हो, क्यों गलत हो, क्योंकि देखे, यहाँ बन लिखता है, C जो है, वो A के बाई और है, C जो है, वो A के बाई और, मैंने क्या कहा, यही से गलती ऐसे ह गलती करेंगे, तो यह आपने यहीं पर गलती हुई, सवाल देखे, यहां पर जो C है, वो A के बाईयोर है, और मैंने क्या बैठाया, A को C के बाईयोर, गलती है, C ही होगी, C जो है, वो A के बाईयोर है, और E के बाईयोर है, और E के बाईयोर है, यह बना, और यहां पर यह B बना और ये D बना तो यहां पर आपका क्या जाएगा ये answer आ जाएगा मैंने आपसे बताया कि गलती क्या होती है गलती ऐसे ही होगी ठीक है ना चलिए बात के लिए रहे बात के लिए रहे बच्छों बहुत बढ़िया अगले कुशन की बात करते हैं अगला प्रश्चन देख 6, D का मतलब 4 आगे क्या हो जाएगा 2 दो का मतलब क्या होता है बच्छों B दो का मतलब मेरे बच्छों क्या हो जाएगा B आपका बिल्कुल correct answer हो जाएगा चलिए अगला कोशन बताए कोशन नमर 18 की बात करते हैं किसकी बात करते हैं कोशन नमर 18 की बात करते हैं इस सवाल का उत्तर बताईए, जल्दी से बताईए बताईए यहाँ पर लिखता क्या है पाँच, नौ, सत्रा, तैंतिस, पैंसट कुश्चन मार यहाँ पर कितने का अंतर दिखता है बच्छो यहाँ पर देखेगा गैप निकालिए, सिंपल सा गैप निकालिए यहाँ पर कितने का अंतर दिखता है बच्छो प्लेस छे का अंतर है यहाँ पर कितने का अंतर दिखता है आपको यहाँ पर आपको क्या अंतर दिखता है अब आप कहेंगे सर यह छे का अंतर है, no doubt इसमें कोई दोराए नहीं है अब आप 17 दुना 34 लेकिन आगे का जो अंतर बढ़ा वो इतना बढ़ गया कि अब मैं क्या करूँ तब आप ये करेंगे कि सर आइसे सोचेंगे देखें आप कहेंगे सर 5 को दुगना करिए 5 को दुगना करिए कितना हो जाएगा 10 10 हो गया और 10 माइनस 1 बराबर 9 9 को दुगना करिए कितना हो जाएगा 18 माइनस 1 बराबर कितना हो जाएगा 17 और 17 को दुगना करिए 17 दुगना कितना हो जाएगा 34 माइनस 1 बराबर कितना हो जाएगा 33 आगे देखें 65 को दुगना करिए 65 दुगना कितना हो जाएगा 130 65 दीना 130 माइनस 1 बराबर कितना हो जाएगा 139 बच्चो कितना हो जाएगा 139 आपका विल्कुल परफेक्ट अंसर हो जाएगा लेकिन आगे देखिए अगले कुश्चन की बात को करते हैं बच्चो देखो और बताओ सोचो क्या हो रहा है 12.24 12.24 48.96 192.384 तो क्या होगा अगला सोचिए उत्तर बताइए मेरे दोस्त साथी बताइए उत्तर क्या हो जाएगा एंसर बताइए आप सभी लोग अगर दिमाग काम करेगा तो कसम्स खा के कह रहा हूँ कि उत्तर आ जाएगा सिर्फ दिमाग का खेल है चलिए देखते हैं कितने लोगों का दिमाग काम कर रहा है डी एंसर बताइए चलिए क्या ये आपको कुछ ऐसा नहीं दिख रहा है क्या यहां बर देखेगा क्या क्या ये आपको ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है क्या ये इससे multiply होता नहीं दिख रहा है क्या मतलब क्या इसका ये दोगुना नहीं हुआ है यहां बर देखे ना क्या इसका ये दोगुना नहीं हुआ है क्या इसका ये दोगुना नहीं हुआ है मतलब each and every number two time इसका दूसरा time हो देखे 8 दूनी 16 चार दूनी 8 दूनी 16 चार 12 12 13 नहीं हुआ यहां पर लिखता है सेवन देखें यहां पर सेवन सिक्स और एड जब इसका आप टू टाइम करेंगे कितना हो जाएगा मतलब 1536 आपका विल्कुल correct answer हो जाएगा यह तरीका और आपको बताएं मैं exactly एक paper को कर रहा हूँ मैं एक previous year के paper को कर रहा हूँ वो हाँ UP Police Constable कर नहीं है no doubt मैं इस बात को accept करता हूँ किसी और परिक्षा का paper है लेकिन आप सूचिए एक particular paper में कितने question आपको series को देखने को मिल जाएंगे इसलिए अपने आपको series के हर तरीके के funde से मुक्त रहिए हर तरीके के funde से अपने आपको मुक्त रखिए चलिए बताईए जनाब क्या हो जाएगा उत्तर बताईए बच्छों हां उत्तर बताईए बहुत बढ़ी है यसर अच्छा लगता है ना बहुत बढ़ी है सावास बहुत मज़ा आता है, कसम से बता रहें, थोड़ा महिनत करिये न, दिल एकदम खुस हो जाता है, भारती समझ रहे हूँ न, अनमोल, यहाँ बर देखेगा, पलक, लवलीज कुमार जी, बिर्जेस, हनी, सुटा, यूपी, सिंग साह, मज़ा आ जाता है, इमानदारी से बता है कोशिस करिये, बस कोशिद को करने, देखो, यहाँ बर कितने का अंतर दिखता है, आपको यहाँ बर प्लस 17 का अंतर दिखेगा, कही हैं, यहाँ बर कितने का अंतर दिख रहा है, आपको प्लस 37 का अंतर दिखेगा, कही हैं, यहाँ बर कितने का अंतर दिख रहा है, यहाँ पर आपको 49 का अंतर दिख रहा है यहां पर आपको अंतर दिख रहा है कितने का अंतर है नो जीरो और यहां पर देखेगा यह यह उंफो 70 70 का अंतर दिख रहा है कितने का अंतर यहां पर 20 और यहां पर 50 70 और सर यहां पर कितने का अंतर दिख रहा है 70 के बाद सीधा यहां पर देखे इधर 44 और इधर कितना 910 का 0 मतलब यहां पर 910 एक और इधर कितना हो जाएगा 40 मतलब 41 मतलब कितना हो जाएगा यह आपका हो यहां पर भी आपको बन रहा है ये यह विस्क्तुर रहा है, कुछ को क्राद रहा है का सिष्टम बन रहा है कुछ गरबड किया हूँ क्या कहीं तो कुछ गरबड किया हूँ सम्मंदित नहीं अच्छा गलत बताना है कौन सम्मंदित नहीं है इससे कौन सी स्रीज जुड़ी नहीं है कौन सी स्रीज गलत है यहाँ पर हमको वो नहीं बताना है हमको ये बताना है कि कौन से स्रिंखला गलत है अगर यहां पर सत्रा का अंतर हो रहा था तो आगे भी हम सत्रा का अंतर करते तो यहां पर कितना आ जाता यहां पर आपका आ जाता 51 यहां पर कितना आ जाता 51 और जब हम इसमें 51 जोडते जब यहां पर हम 51 जोडते तो यह कितना हो जाता यहां पर 51 जोडते कितना हो जाता यह एक हो जाता और पांच चार नौ 391 हो जाता और जब यहां पर 391 हो जाता तो यहां पर जो फर्क आता कितने का आता यहां पर आजाता आपका देखेगा यहां पर आपका फर्ग कितने का आ जाता है 391 391 के बार देखेगा कियां पर कितने का 7 8 यहां पर आपका 8 और यहां पर कितना हो जाएगा 68 68 का अंतर हो 68 का अंतर मतलब 27 का अंतर होता है बिलकुल verify हो गया यह बात तो 389 की जगह कितना हो जाएगा 391 हो जाएगा 389 की जगहें पे बच्चो 391 हो जाएगा ठीक है न ये आपको verify करना था ठीक है न चलिए अगले सवाल की बात करते हैं गवर से सुनिया और बताने का प्रयास करीए यहां पर कहता है प्रकास translation शूर की उपस्थिती में होता है प्रकास translation किसकी उपस्थिती में होता है इसकी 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 उपस्थिती में होता है शूर की उपस्थिती में होता है शूर की उपस्थिती में होता है शूर की उपस्थितरा का मल्टिपल बहुत उसी तरीके से बच्चों लिखने का काम किसके माध्यम से होता है कलम से अब आप काओगे नहीं हम तो प्रिंट नया तरीका answer दूसरा दिख रहा है हम प्रिंट को कर देंगे desk jet कर देंगे पंखे को परकास कर देंगे पुस्तक को पत्रिका भावना को समझे इसकी feeling को समझे कहन परकास संचलेशन शूर का परकास शूर के परकास में ही परकास संचलेशन आपका होता है चलिए अगला बताई जीब जो आपकी जीब है यह टंग टंग क्या करती है श्वाद को लेती है जीब क्या करती है स्वाद को पहचानती है उसी तरीके से आपका फेफडा यह जो आप परिसंचरन और क्या हो जाएगा समवेदना बताएए जल्दी से उत्तर बताएए हमारे सभी दोस्तों बताएए क्या करेगा स्वसन बिल्कुल सही जवाब स्वसन वाले बच्चों का स्वसन वालों बच्चों का स्वसन ऐसे ही लिखा जाता है स्वशन वालों का बिल्कुल सही रिस्पराईडेशन क्या बोलते है रिस्पराईडेशन सिस्टम ये आपका बच्चो बिल्कुल करेक्ट एंसर हो जाएगा चलिए कुछ क्विक कोश्चन फुल स्पीड वाले आईए अब कुछ question हम लोग करेंगे, कोई question करेंगे full speed में, full speed में question करेंगे, ठ्ध्यान नहीं है, तयार हो जाएए, चलिए, ध्यान से देखिए, उत्तर देखिए, और बताने का परयास करें, देखिए, बच्छो, कोशिस करने से ही होगा, बताईए मेरे दोस्त क्या हो जाएगा कुश्यन अफ़ाना से उत्तर बताए मेरे बच्चो C कहता है चितर में कौन सा संबंदित नहीं देखे इसे आप लाइन से बना सकते इसको आप लाइन से बना सकते इसको इसको लेकिन इसको आप लाइन से नहीं बना सकते, इसको आप लाइन से नहीं बना सकते हैं, इस बात को याद रखिएगा, हर एक चीज को आप लाइन से बना सकते हैं, लेकिन इसको आप लाइन से बना नहीं सकते हैं, यहाँ पर बताईए non-murbal के कुछ सवाल है, बताओ बच्छो कहता है कहां पर embedded है ये कहां पर छिपा हुआ है बताइए ये design कहां पर embedded है ये देखिए ये देखिए ये देखिए ये मनलब exactly यही design आपको चाहिए exactly आपको यही design चाहिए बताइए कहां पर embedded है कहीं दिख रहा है हाँ दिख रहा है देखे, सर बी वाले में देखिए, ये, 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 और एह, छी, यहां से यहां तक गया, यहां से यहां तक गया, यहां से यहां तक गया, आपके बी वाले आप्शन में दिख रहा है, यह जो आत्मी बना हुआ है, लेटा पेटा सा, इसी में आपका बना हुआ है, ठीक है का इस्तिमाल करते हैं भारत में सिक्षक अभी भी पारमपरिक तरीके का इस्तिमाल करते हैं और सिक्षण के आधुनिक तरीके से आउगत नहीं है लागु को ये जाने वाले कारवाही सिक्षकों को सिक्षण के लिए अपने पद्धती बदलने है तू अभी विन्यास किया जाना चाहिए, दूसरा आधूनिक तरीके से पढ़ाने वाले सिक्षकों के वेतन में बृद्धी होनी चाहिए, बताइए, क्या हो जाएगा करेक्टर अंसर बचो, आधूनिक तरीके से जो अध्यापक पढ़ाते हैं, उनको क् बेतन के सिद्धान की बात करता है, तो अगर आप भी पढ़ा रहे हैं, हम भी पढ़ा रहे हैं, तो समानकार का शमान बेतन, ये प्रोटसाहन, ये अलग चीड है, हमको ट्रेंड करना चाहिए, ना कि इस तरीके से दूसरों को करना चाहिए, हमें लोगों को ट्रेंड करना चाहिए कि नहीं भाई तु कर लेगा तेरे को मैं ट्रेनिंग दूँगा भारत सरकार की जरूरत है मैं तेरे को ट्रेनिंग दूँगा भाई सिखा दूँगा तेरे को टेंसर मतले अगले कोशिन की बात करते हैं बताईए जल्दी से उत्तर बताई क्या हो जाएगा करिक्टर अंसर सभी फटा-फट बताए यहां पर देखे 18-10 बराबर कितना आ जाएगा आपका 8 कहिए हां तो 18-6 बराबर कितना हो जाएगा 14 10-6 बाई देखो 10-6 बराबर मतलब क्या हुआ आमने सामने के सर्फेस को आपने घटाया इसको आपस में घटाया इनको इनको आपस में आपने घटाया तो आरे भाईये 15 में से 5 गया तो 10 नहीं हो जाएगा यहां पर 10 हो जाएगा 10 नहीं हो जाएगा यहां पर इस कुश्यन का उत्तर बताईए तो माना जाएगा बहुत जानकार हैं इस question का उत्तर बताईए तो माना जाएगा कि आप बहुत जानकार हैं बताईए उत्तर बताईए बच्चों थोड़ा एक आत बार उत्तर थोड़ा सब लोग एक बार बताईए जोस से जोस से बताईए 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 देखिए बहुत महंती अध्यापक हूँ आपका मानिये या मत मानिये मानिये ना मानिये बहुत महंती अध्यापक हूँ कलास के बीच में रोज आप लोगों के साथ रोजा कोलता हूँ मनलब सब कुछ किनारे कर दिया है अब आप यहां पर ऐसे देखे यह यहां पर था कहिए हाँ फिर इसके बाद यहां पर यह आया कहिए हाँ अगर दोस्त इस बात को गौर से देखोगे तो अभी यह यहां पर आया कहिए हाँ ये ऐसे, ये ऐसे, तो कुल मिला करके, ये एकदम बॉटम से, देखे, ये ऐसे बट रहा है, मेरे दोस्त ऐसे समझो, ये हमारा ये ऐसे बॉक्स था, ये इस तरीके से कुछ बट रहा है, नौ के खाने में, किस में बट रहा है, ये नौ के खाने में बट रहा है, पहले देखो यह यहां पे था कही यहां, फिर यह यहां पे आया कही यहां, अब यह यहां पे आया कही यहां, तो यह यहां पर आएगा, यह सिर्फ आबिद सर बता सकते हैं, कि यह actual में है क्या, यह 9 का खाना आप नया सीखोगे, हर जगे पे नहीं है यह, हर जगे पे नहीं है, गोले की भ देखलो, बताओ क्या हो जाएगा, दूद और मक्खी, यहाँ बर मक्खन से दूद निकाला जाता है, तो किताब से क्या निकालोगे, किताब से क्या निकालोगे, बताओ मेरे बच्चों क्या निकालोगे किताब से, बताईए मक्खन यहां पर देखें मक्खन किस से निकलता मक्खन से दूद नहीं दूद से मक्खन निकला जाता है तो कागत से क्या बनती है किताब कागत से क्या बनेगी किताब बनेगी इस कुशन का उत्तर बताईए मैं एक सेगंड रोजा कोलनू भाई एक खजूर खालू जल्दी से बताए देखिए आप लोगों के साथ देखिए यह तो रोटेशन है ना यह तो मात्र रोटेशन है अगली बार क्या होगा यह आएगा ऐसे ही बनने को यह बनना तो इसको ऐसे ही है तो C वाला आपका बिल्कुल correct answer हो जाएगा अरे भाईया C वाला होगा ना अरे मालिक C वाला होगा मालिक कहां हो कहां खोए हो चलिए यहां बर बताएगे क्या हो जाएगा इस question का answer 10 second में यहां बर बताएगे क्या हो जाएगा नीचे दिये गए आकड़ों में से विकल चुनिए और कौन सा पर्ते वर्गों का पर्ते ने दिल झाल पर्ते नेदे पकड़ों में से फ़्डि़ब़े दिल झाल झालिक झाल झालिक झाल झालिक 16 प्लस 9 प्लस शार प्लस एक बराबर कितना हो जाएगा 30 16 प्लस शार प्लस 9 प्लस एक बराबर कितना हो जाएगा बच्छों 30 आपका बिल्कुल correct answer हो जाएगा थोड़ा तेजी के साथ बताई आओ और तेजी से बताई यहां अब लिखता है C O U L D को क्या लिखा जा रहा है P N T K C अब देखो जितना तेज करोगे उतना तेज answer आएगा ठीक है न अब देखिए यहां बर देखो बच्छों क्या हो रहा है minus 1 minus 1 minus 1 minus 1 minus 1 सब में minus 1 किया जा रहा है अब यहां बर क्या करोगे यहां पर minus 1 करोगे तो L आजाएगा O में से minus 1 करोगे तो क्या हो जाएगा N आजाएगा U में से minus 1 करोगे तो क्या हो जाएगा T हो जाएगा तो यह आपका correct answer हो जाएगा ठीक है ना? चलो बच्छो बताओ यहां पर क्या हो जाएगा यहां वर्गौर से देखो और बताने का पर्यास करो लिखता उस विकल्प का चैन करो जो दिये गए वर्ग का परतिनिदित करता है उस विकल्प को चैन करो मतलब उस आफशन को चुनिए जो वर्गों का परतिनिदित करता है अरे मेरे भाईया मेरे माटी के सेर हमने इसमें कितना वर्ग बताया था आपको पांच वर्ग बताया था कितना वर्ग बताया था पांच वर्ग तो पांच पांच दस पांच ते एक पंदरा यहां वर्ग पंदरा हो गया एक और दो पंदरा कबाद सूला एक सत्तरा कितना हो जाएगा 17 आपका बिल्कुल correct answer हो जाएगा अगला बताईए इस तरीके के question आपको ना मिले तो जो कहना वो हार जाएंगे इस तरीके के particular question को गौर्च देखिए निखिल यादो जी इस तरीके का question देखो भारती ये question देखो motivational tracker इस question को देखो यहाँ बर कहता है सरिंकला में यहाँ बर कहता है दूसरे आधे भाद को उल्टा कर दिया जा 2, 2, 4, 2, 6, 2, 8, 2, 10, 12, 12, 14, 2, 16, 2, 18, 2, 20 मतलब दूसरे आधे भाद को 2, 2, 4, 2, 6, 2, 8, 2, 10 यहाँ के बाद जितना है सब को उल्टा कर दिया जा तो दाएं से नवा पद कि दाएं और पाचुँआपद क्या होगा बच्चों देखो सबसे पहले R9 लिख दो कहिए हां यहां पर दाएं से नवआपद के बाएं पाचुआपद क्या हो जाएगा यहां पर इन दोनों को जोड़ दोगे कितना हो जाएगा R14 हो जाएगा कितना हो जाएगा ये आर फुर्टीन दाएं से चौदा हो जाए आर फुर्टीन अब आप देखे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा है यदि दी गई स्रिंकला में दूसरे आदे भाग को उल्टा कर दिया जाए तो दाएं से नौए पद के बाएं पाचों पद काउं सा हो हाए, हाए, क्या बदल जाएगा, हाए, क्या बदल जाएगा भईये, नौ, पान, चौदा दस, क्यारा, बारा, तेरा, चौदा जी आएगा, बताएगे क्या आएगा, कोई बताएगा, जी ही आएगा सर, गलत है, कुश्चन का, उत्तर ही गलत है आई से थोड़ी ना होता है आई से थोड़ी ना होता है ये गलत बात है, हम इसकी कड़े सब्दों से हूँ करते है कड़े सब्द में करेंगे अब ये आगे ली आया गया होता तब बलत बात अलग हो जाए ये बात आगे अगे अगे ली आया गया होता बात अलग हो जाए 10 के बाद 11, 12, 13, 14 देखिए ये बात गलत है कोशन नहीं गलत है छोड़ दीजिए जो बच्चे G बता रहे हैं उनका तो बहुत बढ़िया लेकिन जो बच्चे C बता रहे हैं और जो बच्चे Q बता रहे हैं उनका तो मुझे समझ में नहीं आता है आप्शन देखकर के इतना प्रस्टेट काहे हो जाते हो भाईया, यह भाईया, आप सनुवा देखकर के इतना काहे लग जाता है कि नहीं उत्तरवा तो हमको देना ही पड़ेगा, गजवाई लड़के हैं, कुछ बच्चे तो अलगे माटी के बने हो जाए है, यहाँ बर की बात करते हैं, बहुत ध्यान से देखिएगा, सारे फल पेड़ हैं, जितने फल हैं, सारे फल क्या हैं आपके पेड़, और कुछ पेड़ पक्षी हैं, कुछ पेड़ क्या हैं आपके पक्षी हैं, सारे फल, क्या दिक्कत है, सारे फल, जितने फल हैं, सभी के सभी फल क्या है आपके पेड़ है और कुछ पेड़ क्या है आपके पक्षी है कुछ पक्षी पेड़ है कुछ पक्षी पेड़ है कुछ पक्षी पेड़ है और कुछ पेड़ फल है कुछ पक्षी पेड़ है और कुछ पेड़ फल है कुछ पक्षी पेड़ है और कुछ पेड़ फल है बोत अगला बताईए आज जादा पच्पन कोश्चन कर लेंगे बताओ बच्छों क्या हो जाएगा करिक्टन्स उत्तर बताओ जल्दी से लिखता है बंगलोर में कई निजीविस विद्याले सरकार्द और निर्धारित सीमाओं से अधिक सुल्क परभारित करते हैं कारवाही ऐसे विद्यालों के विरिद्व सक्त कारवाही की जानी चाहिए दूसरा ऐसे विद्यालों को बंद कर दीना चाहिए सर बंद करना ये कोई कारवाही का हिस्सा नहीं होता है इस बात को याद रखिएगा हमेशा एक बात याद रखिएगा कारवाही हमेशा दो तरीके की होती है कारवाही समस्या के उपर निर्भर करती है कारवाही बच्चो सुनो आप उत्तर परदेश पुलिस कांश्टेबल वाले हो ध्यान से सुनो कारवाही जो होती है वो तो दो तरीके की होती है और ये निर्भर किसमे करता है समस्या के ओपर मैं सुरी बोलाओ, कारवाही कैसे की जाती है और निर्भर करता है समस्या के ओपर समस्या है दो परकार की होती है पहली समस्या होती है जटिल समस्या दूसरी समस्या होती है सामान समस्या जटिल समस्या जैसे निर्भर करता है, जिसका निवारण तुरंद करना चाहिए, जैसे भूकम, बाड, सूखा, आधी, तूफान, आतंकवाद, ये सब क्या है, ये सब जटिल समस्या है, इनको समधान तुरंद कर देना चाहिए, लेकिन जो समान समस्या होती हैं, जैसे घूस खोरी, बलाद सरम, महिलाओं के साथ अत्याचार, घरेलू अहिंसा, ये सब समान समस्या है, इनमें सुधार होना चाहिए, कहता है, which one is different from other, then we are looking the option number B, is the only one box and no one can, no, no complaint, भाई आए भाई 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 देखो, यहां पर थोड़ा सा, इसे ही गलती आता है, एक्जाम में, exactly ऐसे होना चाहिए था इसको, इसको ऐसे होना चाहिए था. लेकिन और करें, महां पास कोनों मजबूरी नहीं है, तो मिल लिए इसका चुंटे है, ठीक है ना, यहाँ बर देखिए ना, हम इसलिए इसको चुंटे है, यहाँ बर थोड़ा exactly है नहीं, सई डिजाइन, इसलिए हम इसको चुंटे, चलिए, अगले सवाल की बाद करते हैं, गौर्च देखो, सुनो, लिखता है मुंबाई में एक अगरणी, विद्याले में अगले स्टैक्चलिक वर्स में अपनी फीस डेर सो परसेंट बढ़ा दे, डेर सो परसेंट का मतलब समझते हैं क्या होगे, कि अगर इस समय सो रुपए है, तो उसकी फीस कितना होगे, डेर सो परसेंट का मतलब क्यों है, सो परसेंट मतलब 250 रु प्रणग हो सकती है, बताए, सवाल ये आता है, किसी ऐसा स्कूल की बात करते हैं, जहां पर फीस सरकार ने, उसने इतनी जादा बढ़ा दी, कि आपको सुनके ही आपको ओहालत खराब हो जाती है, मतब या तो वो स्कूल बहुत ट्रेंडिंग में है, सबसे बड़ी बात ये, या तो वो स्कूल बहुत ट्रेंडिंग में, या तो आप क्या कहेंगे, या तो वो स्कूल बहुत ट्रेंडिंग में, कि भाई, उस कॉलेज की दिवानगी है बच्चों में, दूसरा होगा क्या, अरे, पढ़ाते हैं, फीस बढ़ाए चले जा रहें, तो ऐसी स्थिती में हम लोग क्या यूज़ करते हैं बच्चों आईदर ऐसी स्थिती में क्या करते हैं हम लोग आईदर का यूज़ करते हैं हमेशा ऐसी स्थिती में बच्चों क्या यूज़ करेंगे आईदर यूज़ करेंगे इस बात को याद रखिए या तो भाई उसी विद्याले की पढ़ाई आईदर लगाते हैं अगला बदे यहाँ बर कहता पॉजिटीव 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 निमलिकित में से कौन सा चित्रफ्स दरपन पर तिमिंकी बात करता है याद रखेगा दरपन कहां लगता है दर्पण ऐसे लगता तू इह आप्का दर्पर डगेगा यह आपका दर्पण लगेगा यह आपका क्या लगेगा यह आपका दर्पन लगेगा उनुन हे नहीं है कोई उत्तर ही नहीं सही आप बताई अब क्या करें करें क्या करें क्या बोले तो बोले क्या वा मियोदी जी वा एक्जेक्लि यहां बर कोई एंसर ही सही नहीं है यहां बर कोई एंसर ही सही नहीं है समझ रहे ना कोई एंसर ही सही नहीं है अब दरपण कहा लगाया गया इसको यादो सही कर लिजे 36 दरपण रखा गया horizontal दरपण रखा गया याद रखेगा दरपण रखने का तरीका भी माईने रखता है दरपण रखने का तरीका भी माईने रखता है यहाँ पर horizontal दरपण लखा गया horizontal का मतलब तो यही होता है न, horizontal का मतलब यही होता है न, बच्चों एक बार कमेंट करके तो बताओ, horizontal का मतलब यही होता है न, तो सीसा ऐसे रखा गया है, एक बार कमेंट करके बताना मेरे दोस्त, horizontal का मतलब यही होता है न, चलिए, अगला प्रेश्ण देखिए, क्या खेता है सुनिए, यहाँ बर लिखता आरजू का जन्र 25 जन्वरी, आरजू का जन्र 25 जन्री, 2015 को हुआ था, आस्था का जन्र किस तारीक को हुआ था, बताईए, जो तरीका हम आपको बताएंगे, थोड़ा आपको अचीब तो लगेगा, लेकिन exactly मैं आपको बताऊँ, जो तरीका मैं आपको बताऊँगा, उससे आपका मन खुस हो जाए, मैं लिख के दे रहा हूँ, उस तरीके से आपका मन खुस हो जाए, अब आप कहिए मन खुस हो जाएगा, यह कौन तरीका भईया बताने वाले हैं, तो भईया यह तरीका ही आ बताने जा रहों सुनिए, देखिए, 2015 में होते हैं 365 दिन कहिए हाँ, इस में से 25 दिन माइनस कर दीजे जो हो चुके हैं, मतलब कितना बसता है, 200, 0, यहाँ पर 240 दिन अभी सेस बचा है, 240 दिन आपके सेस बच चुके है, मतलब यहाँ आप दूसरे शब्द में कहिए, कि जनवरी में, देखे, यहाँ पर देखे, जनवरी में कितना दिन बसता है, अभी 6 दिन बचा है, जनवरी में 6 दिन बचा है, मतलब आपका यह जो 365 दिन का खेल था, 365 में से आप ऐसे समझे न, यहाँ पर सीधा सीधा अभी इस चीस आपने माइनस किया, कितना हो गया, 340 दिन अभी सेस बचे हैं, 340 दिन सेस बचे हैं, माइनस करिए, 554 से 340, जब माइनस करोगे तो 4, यहाँ पर 1 और यहाँ पर 2, 214, जब इसको लिखना सुरू करोगे, तो यह जनवरी से ले करके, अगस्त तक जाएगा, मेरे बच्चे जनवरी से ले करके, अगस्त तक जाएगा, कितना जनवरी से अगस्त तक, मुझे इसका एंसर अलड़ी मुझे याद है, मुझे यह मैं, दो दिन पहले ही आपकी क्लास में करवाया थ, किसी बच्चे को याद है क्या, मैं दो दिन पहले, दो या तीन दिन पहले ऐसा question कराया था, मुझे इसका answer याद है, इसका answer एक अगस्त आता है, इसका answer एक अगस्त आता है, और आप मुझे से बहुत सारे बच्चे अभी भी गलत बता रहें, कितनी गंदी बात है न, इसका answer एक अगस्त आता है, मुझे आप चले जाएंगे, यहाँ पर देखेगा, 30, 31, 31, 31, January, February, March, April, May, June, July, यहाँ पर क्या हो जाएगा, जब आप पूरे को जोड़ोगे, तो यहाँ पर यही आएगा, 1 अगस्त 2016 आजाएगा, 1 अगस्त 2016 आजाएगा, ठीक है ना बच्छों, चलिए, अगले कुशन की बात करते हैं, थोड़ा सा, दो मिनट और लेंगे, क्योंकि उनका, विपल सर कहीं, बाहर हैं, कहें के सर्थ हो, ती मिनट खेज देजिएगा, जब दिकाने में, चलिए, बताएगे, यहाँ पर कहता है, यहाँ पर देखे, I, M, A, G, E, पर दरपन शभी क्या हो जाएगा, यहाँ पर I, यहाँ पर M, यहाँ पर A, यहाँ पर क्या हो जाएगा, G, और यह आपका क्या हो जाएगा, बच्छों, E हो जाएगा, E ऐसे ही बनेगा, G, कौन सा उत्तर बन जाएगा, आई डबलू ये ये वाला एंसर हो जाएगा क्या C वाला उत्तर बच्चो आपका आ जाएगा क्या बता ना C एंसर आएगा क्या बच्चो C 43 में बताई ये क्या हो जाएगा कुछ बताया कुछ बताई भे नहीं करते हो तुम लोगों चालिए अगले कुशन की बात करते हैं कुशन नमर 84 की बात करते हैं और ये हम छोड़ेंगे भी time भी दीरे दीरे पूरा हो रहा देखिए हम बात करते हैं इसकी बात करते हैं देखिए एक नो अठारा अठाइस कुशन मार बताइए अभी इसमें कई कुशन है बचो कराना था कई कुशन है बाकी रहे गए बड़े इजी इजी कुशन बाकी रहे गए इनको आप जरूर करिएगा बड़े जी जी कुशन बा या तो ये पार्स वाले का बैताया नहीं, कोई एक बच्चा बोल रहा है, कोई एक बच्चा बताया था, पार्स दर्पन छबी का मतलब क्या होता है, कोई पार्स दर्पन छबी का मतलब क्या होता है, ये होता है ना पार्स दर्पन, पार्स दर्पन छबी का मतलब ये होता है क यह उतार, side mirror लिखा हुआ है sir, side mirror लिखा हुआ है sir, side mirror लिखा हुआ, यहाँ बर आपका B correct हो जाए है, sir side mirror की बात करता है, sorry, भाईया side mirror, क्या है बच्छो side mirror है, side mirror, side mirror का मतलब यही होगा, B answer, माफी चाहरे हैं बच्छो, side mirror, side mirror, side mirror, side mirror, जल्दी में वो छूड़ गया, यहाँ पर 8, यहाँ पर कितना हो जाए, यहाँ पर 9, यहाँ पर 10, पतम करते हैं आप, इसके बाद यहाँ पर 11, 9 और यहाँ पर कितना हो जाएगा, 49, चलिए बच्छों, तो बाकी कुछ कोशन आपको जो है, वो सभी कोशन ऐसा homework करने होंगे, जैसे इस कोशन को, यह कोशन आ आपको as a homework करना होगा, आप सभी बच्छों को जो भी कुशन बाकी है, उनको homework करेंगे, कुशन नमर 46 को as a homework करिएगा, यकरित हिर्दे, दोनों अंग के पार्ट होते हैं, 47 में तिर्भुजों को बताना है, 48 भी आपको बताना है, और 49 भी और 50 भी, सब मैं ऐसे आपको screenshot में दे दूँगा, question, oh sorry, बच्छों ध्यान से देखिएगा, हमारा जो परिवर्तन बैच, इस परिवर्तन को आप एक्जामपुर की official application पे, यदि आप 31 मार्च के पहले तक ले लेते हैं, तो बच्छों आपको मात्रे, जो पुराने बच्चे हैं, वो हमारे 749 और नए बच्च Constable और MPSI, इतना कुछ आपको मिल जाएगा, हाँ, ठीक है बच्चों, आज के लिए इतना ही, thank you so much, जाहिए बारत, अरे, विपुल सर फसा दिये दिए, आई, झाले, आई, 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 झाल झाल